लेकिन जब मैं वहां गृहस्थियों के यहां गया तो वहां भी दुखी हैं। बोले वहां क्यों दुखी हैं गृहस्थी? बोले तरुणी प्रभुता गेहे श्यालको बुद्धिदायक कन्या विक्रयणो लोभ दंपति नाम च कलकलम। जब मैं गृहस्थियों में गया तो गृहस्थियों के हर घर में कलेश है। मैं नहीं कह रहा हूं, भागवत कह रहे कहीं मेरे ऊपर मर दो, मैं भी गृहस्थी ही हूं। हाँ, कोई बाबा जी थोड़ी हूं, तुम्हारी तरह ही हूं, एकदम चकाचक बढ़िया। लेकिन एक घर बता दीजिए जहां कलेश ना हो। हर घर में कलेश है, हर घर में। और कलेश किसकी वजह से है? हैं? अच्छा बताइए किसकी वजह से? एक्स्ट्रा डिमांड, एक्स्ट्रा इच्छा, हमारी हमारी खुद की इमेज चाहे जो भी हो, लेकिन जरूरत से ज्यादा इच्छाएं रखना, यही ना दुख का कारण है। अगर पापा सामर्थ्यवान है मारुति 800 में चलने के लिए, तो बेटा और बहू सोच रहे हैं नहीं हम भी फलाने की तरह होंडा की कार लेंगे, बीएमडब्ल्यू लेंगे। अरे पापा पे आई रोए मारुति लाख कि जी अपने आप पे बेच के दे दे तो है। नहीं नहीं मेरे को तो शादी में यही बताया गया था, ये लोग बड़े अच्छे लोग हैं। अच्छे लोग बताए गए थे पर हैं तो नहीं। अब जैसे हैं तुझे पता है ना, यही मैं सेटल करो। बेटा भी कहता नहीं नहीं मैं तो अलग ही रहूंगा। रह जा जा, आगरा बहुत लंबा छोड़ो, कहूं जाएगा बस जा। खादर में जमुना जी बना ले, आजकल सब घेर रहे हैं, तू घेर लेने का। <laughs> कौन रोक रहा है? जहां मन करे वहां जा, चैन ते जी और जींद है। हाँ या ना? हाँ या ना? कलेश की वजह हमारी इच्छाएं। जितने भी लोग यहां बैठे हैं मैं सबके लिए बोल रहा हूं, कलेश मिटाने का एक ही उपाय है, अपनी इच्छाओं का दमन करो, जिम्मेदारी को समझो। जब जिम्मेदारी को समझोगे, इच्छाओं का दमन कर लोगे, इस भूमंडल पे कोई माई का लाल नहीं जो तुम्हें दुखी कर दे। अगर इच्छाएं बढ़ाते गए तो कोई ऐसा भी नहीं जो तुम्हें सुखी कर दे। क्योंकि आज होंडा ही चाहिए, कल फिर बीएमडब्ल्यू चाहिए, फिर उसके बाद मर्सिडीज, फिर उसके बाद कई कई करोड़ की गाड़ियां, इच्छा कहां मरने वाली हैं। फिर कहोगे पर्सनल प्लेन चाहिए, कहो को भूख मटी है आज तक जो तुम्हारी मिट जावेगी।
एक देवी और देवताओं से एक ही निवेदन है, ये जो जुबान है ना, बड़ी खतरनाक है। घरों में बड़ों की नहीं चल रही है आजकल, चल रही है क्या मामा जी बताइए, घरों में बड़ों की चल रही है क्या? है? नहीं चल रही? बैठ जाओ। आप हंस के टाल सकते हैं, लेकिन सच यह है जिस घर में बड़ों की इज्जत नहीं होती वो घर में रहने वाले लोग कभी खुश नहीं रह सकते। चाहे दुनिया में ये ताजमहल तुम्हारे नाम करवा लो, सुखी नहीं रहने वाले हो तुम लोग कभी। इस घर में तुम बड़ों का अपमान करना सीख लो, कैसे खुश रहोगे? कभी तुम बड़े नहीं होगे क्या? तुम्हारे बच्चे कभी बड़े नहीं होंगे क्या? क्या वो तुम्हें फिर क्या नहीं मारेंगे? बोलो, नाम लो अपने आप ही, अपने आप लो ना, मैं क्यों लूं? बोलना, क्या खानी है तुमको? मार खानी। तुम बच्चों अपने बड़ों का अपमान करते हो, तुम्हारे बच्चे तुम में उतार उतार के मारेंगे, क्योंकि तुमसे ज्यादा मास्टर हो चुके होंगे वो, तुमसे ज्यादा स्मार्ट हो चुके होंगे वो। तो इसके लिए जरूरी है। अच्छा, इस जीवन में भी ये नासमझी क्यों बनी रहती है? क्योंकि हम धर्म से विच्छेद रहते हैं, धर्म से अलग रहते हैं। जब तक जीवन में धर्म नहीं होगा इन्वॉल्व, आप सुखी नहीं हो सकते। आपका धर्म ही तो सिखाता है ना कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। और उस धर्म से हम अगर भटक गए तो हम कभी सुखी नहीं रहेंगे। आपका धर्म ही तो कहता है बड़ों का आदर करो, और आप तो धर्म कहते हैं, आप तो कहते हम नहीं मानते धर्म को, तो फिर तो कुछ भी करो। कलेश की वजह कुछ भी हो सकती है, लेकिन सबसे बड़ी वजह हमारी इच्छाएं। किसी को अलग रहने की इच्छा। कई लोग बड़े बहू बेटा माँ बाप से बड़ी इजीली कह देते हमें अलग कर दो, तो जाना अलग, बोले हिस्सा दे दो, तेरे बाप का है क्या? बेटे को तो हर बाप को यही जवाब देना चाहिए, तेरे बाप का है क्या? तेरे बाप का है ना, तेरा बाप नहीं देना चाहता, you can go out from here, जाओ अपने आप करो कमाओ, तुम्हारी पढ़ाई पे खर्चा किया, तुम्हें पढ़ा लिखा के बड़ा किया, तुम्हें सेटल करने लायक बना दिया, जाओ अपने पैरों पे खड़े और अपना घर चलाना सीखो। क्यों मेरे से ही हिस्सा मांग रहे हो? हिम्मत है तो जाओ ना अपने आप करके कमाओ, तेरा गृहस्थ है, तेरी जिम्मेदारी तू निभा। बूढ़े माँ बाप कब तक निभाएंगे? और माँ बाप को भी एक काम कर लेना चाहिए, अपना बुढ़ापा सुरक्षित कर लेना चाहिए। हर माँ बाप के लिए सलाह दे रहा हूं मैं, बच्चों से उम्मीद मत रखना, न जाने कब कौन सा तुम्हें घर से बाहर निकाल दे।
बी केयरफुल। और जो आगे जाके बूढ़े होंगे उनसे भी सिखा रहा हूँ, आजकल जो बच्चे हैं, तुम भी अपना जीवन सुरक्षित ही रखना बच्चों के आगे, क्योंकि वो तुम्हारे भी बाप बनने वाले हैं, बच्चे रहने वाले वो भी नहीं है। आज के लिए इतना ही पर्याप्त है, आगे फिर बता दूंगा। सुनते रहना कथा, कहीं ऐसा मत करना कि बीच कथा छोड़ के भाग जाओ तो फिर आधा अधूरा रह जाएगा, फिर कुछ भी ना इधर के रह पाओगे ना इधर के रह पाओगे, कुछ भी समझ में नहीं आएगा। फिर पूरा समझोगे तो जीवन समझ में आ जाएगा।